Hello guys, welcome back to my channel math skills with Naziya. Guys आज हम लोग शेयर करने जा रहे हैं प्रैक्टिस वर्कशीट जो कि क्लास फर्स्ट के लिए मैथमेटिक्स की है। ठीक है गाइज, तो चलिए video को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर video पसंद आती हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। चलिए लेट्स स्टार्ट द video. यहाँ पर प्रैक्टिस वर्कशीट्स में फर्स्ट क्वेश्चन है सर्कल द करेक्ट ऑप्शंस। यहाँ पर हमें करेक्ट ऑप्शंस पर सर्कल बनाना है। ठीक है गाइज, फर्स्ट क्वेश्चन है व्हाट कम्स after 15। देखिए यहाँ पर लिखा है व्हाट कम्स after 15, 15 के जस्ट आफ्टर में क्या आता है। ठीक है गाइज, यहाँ पर आफ्टर का मतलब है बाद में, सभी को पता है। तो 15 के बाद में क्या आता है गाइज, उस पर हमें सर्कल बनाना है। ए ऑप्शन में दे रखा है 14, बी में दे रखा है 15, सी में दे रखा है 16, डी में दे रखा है 19। तो आप बताइए 15 के बाद क्या आता है, 16, इसलिए हमें सी जो ऑप्शन है उस पर हम लोग सर्कल बना देंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, व्हाट कम्स before 8। यहाँ पर लिखा है व्हाट कम्स before 8, मतलब 8 के पहले क्या आता है, हमें उस पर सर्कल बनाना है। 8 के पहले क्या आता है, ए ऑप्शंस में दे रखा है 8, बी ऑप्शन में दे रखा है 4, सी में दे रखा है 9, डी में दे रखा है 7। तो आप बताइए 8 के पहले क्या आता है गाइज, 7, इसलिए डी जो है वो करेक्ट ऑप्शन है, उस पर हम लोग सर्कल बनाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number third, what comes in between 12 and 14। 12 and 14 के बिटवीन में क्या आता है, बिटवीन का मतलब सभी को पता है बीच में। 12 और 14 के बीच में क्या आता है गाइज, फर्स्ट में लिखा है ए में 12, बी में 15, सी में 13, डी में 11। आप बताइए 12 और 14 के बीच में क्या आता है, 13, इसलिए सी वाला ऑप्शन क्या है, करेक्ट है, उस पर हम लोग सर्कल बना देंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, व्हाट कम्स after 18। After 18 मतलब 18 के बाद क्या आता है। ठीक है, 17, 19, 16 और 20। आप बताइए 18 के बाद क्या आता है, 19, इसलिए बी वाला आंसर इसका करेक्ट है, उस पर हम लोग सर्कल बना देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 5 है which one of the following is in increasing order. अब हमें यहाँ पर ये बताना है कि ए वाले ऑप्शन में जो हमें, अ, नंबर दे रखे हैं वो increasing order में जमे हुए हैं, या बी वाले में जो दे रखे हैं वो जमे हुए हैं, या सी वाले में जो है वो जमे हुए हैं। आप बताइए increasing order किसे कहते हैं।
increasing order किसे कहते हैं गाइस? छोटे से बड़ा। तो देखिए यहाँ पर फाइव है, फिर फोर है, फिर फिर थ्री है, ये करेक्ट ऑप्शन नहीं है, ठीक है। टू सेवन टेन ये करेक्ट ऑप्शन दिख रहा है क्योंकि ये छोटे से बड़े की तरफ जा रहा है, ठीक है। एक बार हम सी भी देख लेते हैं। यहाँ पर है वन फाइव फोर, ये भी करेक्ट जमा हुआ नहीं है, सभी को दिखाई दे रहा है, इसलिए हम लोग इसको करेक्ट ऑप्शन बी है और उस पर हम लोग सर्कल बना देंगे, ठीक है। सिक्स नंबर का क्वेश्चन देखिए, question number six, which one of the following is in decreasing order. Decreasing order का मतलब क्या होता है गाइज? हमने increasing order में छोटे से बड़ा करा था, ठीक है, decreasing order में बड़े से छोटा करते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर है नाइनटीन, फिफ्टीन और फिर सेवन, यहाँ पर है टू एट टेन, क्या कैसा ये जमा हुआ है? फोर्टीन, सेवनटीन और फाइव, ये तो रॉन्ग आंसर है, सभी को पता है क्योंकि ये जमा हुआ नहीं है। यहाँ पर है टू एट और टेन, छोटे से बड़ा है यानी ये increasing order में जमा हुआ है, डिक्रीजिंग में नहीं है, ठीक है। फर्स्ट में है नाइनटीन, फिफ्टीन, सेवन, यहाँ पर decreasing order में क्या करना पड़ता है गाइज? सबसे बड़ा सबसे पहले होता है, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, मतलब ये करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। तो ए पर हम लोग बना देंगे सर्कल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन है, नाइन is, यहाँ पर है फिल इन the blanks और सेवन, नाइन is seven, nine जो है वो सेवन के क्या है? स्मॉलर देन है, लार्जर देन है, इक्वल टू है। आप बताइए नाइन जो है वो सेवन के लिए क्या है? लार्जर देन है या स्मॉलर देन है या इक्वल टू है? लार्जर देन है, ठीक है। तो हम लोग बी ऑप्शन पर सर्कल बनाएंगे। सभी को समझ में आ रहा है? यहाँ पर है question number eight, question number eight देखिए, फिफ्टीन is twelve, और फिफ्टीन जो है वो ट्वेल्व के किस, अ, उसमें आता है कैटेगरी में? Smaller than, larger than, equal to. आप बताइए फिफ्टीन जो है वो ट्वेल्व से क्या है? स्मॉलर देन है, लार्जर देन है या इक्वल है? क्या है गाइज? फिफ्टीन जो है वो ट्वेल्व से लार्जर देन है, सभी को पता है। तो यहाँ पर हमने ये बनाया सर्कल। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए guys, the number name of seventeen is, यहाँ पर हमें नंबर दे रखा है सेवनटीन, इसकी स्पेलिंग हमें देखनी है कि करेक्ट स्पेलिंग कौन से ऑप्शंस में लिखी है और उस ऑप्शन पर हमें सर्कल बनाना है, ठीक है गाइज। यहाँ पर फर्स्ट में ए में दे रखा है सिक्सटीन, यानी S I X T double E N, sixteen की स्पेलिंग दे रखी है, ठीक है, और यहाँ हमें सेवनटीन की बताना है, तो ये तो रॉन्ग आंसर है, ठीक है। बी वाला देखिए, S E V E N T double E N seventeen, यानी ये करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। सी वाला भी देख लीजिए, E I G H T double E N eighteen, तो ये भी रॉन्ग आंसर है, ठीक है। हमें तो सेवनटीन की स्पेलिंग बतानी है, तो सेवनटीन की स्पेलिंग बी ऑप्शंस में है, इसलिए हमें बी पर सर्कल बना देंगे, ठीक है।
यहाँ पर है question number ten, the number name of nine is. यहाँ पर हमें नाइन जो number name है उसका नाइन जो नंबर है उसका number name हमें फाइंड करना है। number name हम कैसे फाइंड करेंगे, अभी मैंने ऊपर आप लोगों को बताया, स्पेलिंग को पढ़िए, ध्यान से देखिए, जो स्पेलिंग सही हो उस पर हमें सर्कल बनाना है। यहाँ पर ए में दे रखा है टी ई एन टेन, यानी ये टेन की स्पेलिंग है, ये रॉन्ग है, ठीक है। बी में दे रखा है ई आई जी एच टी, यानी एट, ये एट की स्पेलिंग है, ये भी रॉन्ग है, ठीक है। N I N E nine, ये है नाइन की स्पेलिंग जो कि करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। तो इस पर हम लोग बना देंगे सर्कल। आया सभी को समझ में? I hope कि आप लोगों को आज की वर्कशीट अच्छे से समझ में आई होगी और आपको पसंद भी आई होगी। तो प्लीज़ अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय गाइस।